जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं अध्ययन केंद्र और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लुसेंट ऑब्जेक्टिव का बुक, जिसमें हमारा चल रहा है संविधान। और आज हम पढ़ेंगे पंद्रहवां एक्सरसाइज राष्ट्रपति। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। पर इससे पहले बता दें कि अगर आप मैथ पढ़ना चाहते हैं तो यूट्यूब पे सर्च करोगे अध्ययन केंद्र मैथ, यानी तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ मैं अभी आर एस अग्रवाल का न्यू एडिशन का मैथ मैं स्टार्ट किया हूँ, काफ़ी बेसिक से, तो आपको मैथ में हेल्प मिलेगा। पहला प्रश्न यहाँ दिया गया आपका, भारत के राष्ट्रपति की तुलना निम्नलिखित में से किससे करना सर्वाधिक उचित होता है? ये होता है ब्रिटेन के सम्राट से। जिस प्रकार ब्रिटेन में सम्राट का पोस्ट होता है, उसी प्रकार भारत में राष्ट्रपति का पोस्ट है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही है। भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? भारत में कार्यपालिका का हेड कौन होता है? संसद होता है। भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति होता है, ऑप्शन नंबर ए। साथ ही संसद का जो संयुक्त अधिवेशन होता है उसको बुलाता कौन है? राष्ट्रपति ही बुलाएगा। संसद जब भी कहता हूँ तो क्या सब आता है? पिछले क्लास में पढ़े हम लोगों ने, राष्ट्रपति आता है, लोकसभा आता है और राज्यसभा आता है। संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है। संघ की कार्यपालिका शक्ति, जहाँ भी कार्यपालिका का शक्ति की बात करें तो वो राष्ट्रपति में निहित होता है, राष्ट्रपति में निहित होता है। ऑप्शन नंबर चार नंबर प्रश्न अब दिया गया है, भारत का राष्ट्रपति होता है, तो भारत का राष्ट्रपति क्या होता है? राज्य का प्रधान होता है। याद रखना, राज्य का मतलब संघ होता है, मीन्स देश होता है, ठीक ना। तो कई बार राज्य लिखा रहता है तो कंफ्यूज नहीं कर लेना कि किसी सर्टेन राज्य का, ये पूरे देश का क्या हुआ, प्रधान हुआ। जिस प्रकार से मीन्स ब्रिटेन में जो किंग होता है वो है। भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो देश का प्रथम नागरिक भी राष्ट्रपति ही होता है। देश का प्रथम नागरिक कौन है? राष्ट्रपति है। भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? कई बार मैंने जिक्र किया है, संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होगी? राष्ट्रपति में। संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होगा? राष्ट्रपति में। भारतीय संविधान के अनुसार देश के तीन सेनाओं का अध्यक्ष सुप्रीम कमांडर कौन होता है? हालांकि अब तो एक नया पोस्ट बना दिया गया है सी I D, ठीक ना, लेकिन जो सॉरी सी I D नहीं है, C D S करके बनाया गया है, ठीक ना, जो अभी अजीत डोभाल है। पर अगर इस प्रकार का ऑप्शन रहे तो आप राष्ट्रपति के टिक राष्ट्रपति पे टिक कर लेना, नहीं तो C D S पे टिक करना। और C D S का हेड कौन होगा? ये मीन्स राष्ट्रपति होगा। ओके, तो इस प्रश्न को थोड़ा ध्यान से समझना आप, क्योंकि प्रश्न पूछा जा सकता है। भारत के राष्ट्रपति कौन है वर्तमान में? भारत सॉरी वर्तमान में तो वो कौन है? कोविंद है। यहाँ दिया गया है भारत का राष्ट्रपति होता है राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष। भारत का राष्ट्रपति क्या होता है? तो राज्य का या भारतीय देश का संवैधानिक अध्यक्ष होता है, ऑप्शन नंबर बी।
भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? सर्वोच्च कमांडर अभी भी राष्ट्रपति ही होगा, राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका सही है। भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन है? राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति के लिए आवश्यक योग्यता क्या है? तो आवश्यक योग्यता वह संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो, वह संसद के किसी भी सदस्य का सदन मीन सदस्य होगा तो वह राष्ट्रपति बन सकता है। साथ ही योग्यता की बात करें तो संसद का जो भी योग्यता होगा वो योग्यता राष्ट्रपति के साथ भी इम्प्लीमेंट होगा। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने के पात्र बनने के लिए किसी व्यक्ति का आयु कितना होना चाहिए? पैंतीस वर्ष होना चाहिए, पैंतीस वर्ष होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका सही है। एज याद रखना, पूछ लेता है Railway SSC में। राष्ट्रपति बनने के लिए कितना आयु चाहिए? पैंतीस वर्ष चाहिए। साथ ही संसद का कोई मेंबर बन पाएगा, लेकिन हाँ पैंतीस से अधिक चाहिए। मैक्सिमम आयु इंडिया में कोई फिक्स नहीं है और कितना बार बनेगा वो भी कोई फिक्स नहीं है। राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितना होना चाहिए? अधिकतम कोई फिक्स नहीं है, कोई सीमा निर्धारित नहीं है। Option number D. एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद पर अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है? तो इसका भी कोई लिमिट नहीं है। हालांकि अभी तक जो दो बार रहे हैं बस एक ही है, वो है राजेंद्र प्रसाद, जो कि पहले राष्ट्रपति थे। उसके बाद कोई ऐसा राष्ट्रपति नहीं बना जो दो लगातार टेन्योर तक कार्यभार संभाले। राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है अप्रत्यक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से। साथ ही एक आपको वर्ड याद करना पड़ेगा, समुना सॉरी समानुपातिक समानुपातिक प्रतिनिधित्व और एकल संक्रमक आधार पर, ठीक ना। इस सेंटेंस को फिर से याद करो, समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय आधार पर। ओके, जो राष्ट्रपति का वोटिंग होता है इसी आधार पे होता है, या फिर उसको हेयर प्रोसेस भी कहा जाता है, हेयर प्रोसेस। तो यहाँ पे अभी अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है राष्ट्रपति, जिस प्रकार से अप्रत्यक्ष रूप से राज्यसभा का मेंबर भी चुना जाता है। राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो समान समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय मत पद्धति। इसको थोड़ा याद करना पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में आपको यही पूछा जाएगा, समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा। इसी पद्धति को हेयर पद्धति भी कहा जाता है, जो जर्मनी के वैमर संविधान से लिया गया है। राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधी विवाद के लिए किसे निर्देशित किया जाता है? ये किसको निर्देशित किया जाएगा? उच्चतम न्यायालय को, सुप्रीम कोर्ट को। Option number D. साथ ही दो स्टेट का अगर विवाद होगा तो उसको भी कहाँ सुना जाएगा? सुप्रीम कोर्ट में। और साथ ही राष्ट्रपति का चुनाव से कोई गतिविधि होगा तो वो भी सुप्रीम कोर्ट में। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए प्रस्ताव एवं अनुमोदकों की कम से कम कितनी संख्या होनी चाहिए? ये संख्या फिफ्टी फिफ्टी होना चाहिए। Option number C.
भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी बात अयोग्य मानी जाएगी? कौन सा चीज़ होगा तो वो अयोग्य होगा, तो वो किसी भी लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए, जबकि भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, साथ ही लोकसभा के सदस्य निर्वाचन होने के लिए मीन्स ऐसा हो कि लोकसभा का सदस्य वो बन सके। आगे प्रश्न दिया गया है, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। भारत में राष्ट्रपति का चुनाव होता है एकल हस्तांतरण मत पद्धति द्वारा, एकल हस्तांतरण मत पद्धति द्वारा। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। इसका मतलब थोड़ा समझ लो क्या होता है कि जैसे मान लो एक आदमी आपको मान लीजिए वोट करने के लिए कहा जाएगा तो आप एक को वोट कर सकते हो, तो बीजेपी को, कांग्रेस को, या फिर कोई क्षेत्रीय पार्टी हो तो आम आदमी पार्टी या फिर कोई और, एक को वोटिंग कर सकते हो। लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में ऐसा नहीं होता है, आपको चारों को वोट करना है, अंक देना पड़ता है कि आप किसको प्रायोरिटी देते हो। तो मान लो मैंने पहले किसी ए, ए पार्टी को सपोर्ट कर दिया, फिर बी पार्टी को सपोर्ट कर दिया, तो एक लाइन से आपको लिखना है और जिसमें सबका सबसे अधिक वन पोस्ट पे जिसका आएगा उसको क्या होगा, राष्ट्रपति बनाया जाएगा। तो यही होता है एकल स्थानांतरणीय मत पद्धति, मीन सबको सबको वोट करना पड़ता है। ओके, आगे और भी क्वेश्चन होगा इसके रिगार्डिंग तो और समझ में आएगा अच्छे से। राष्ट्रपति पद का चुनाव संचालित किया जाता है, ये निर्वाचन आयोग करता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति पद का चुनाव कौन संचालित करेगा? निर्वाचन आयोग, निर्वाचन आयोग, option number C, election commission. Bharat में किसके चुनाव में अनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? अनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाया जाएगा राष्ट्रपति। यहाँ पे आपको समझना होगा, या तो अनुपातिक दे या समानुपातिक दे, आप कंफ्यूज नहीं कर जाना, दोनों पे टिक कर देना, ठीक ना। समझना नहीं है हमको, बस इसको याद करके टिक करना है एग्जाम में, क्योंकि ये प्रश्न बहुत आता है, ठीक ना। तो चाहे अनुपातिक हो चाहे समानुपातिक हो, प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली किसमें आएगा? राष्ट्रपति में आएगा। राष्ट्रपति चुनाव संबंधी मामले किसके पास भेजे जाते हैं? ये किसके पास भेजा जाएगा? सुप्रीम कोर्ट के पास, उच्चतम न्यायालय, उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट हो गया, और उच्च न्यायालय होगा तब वो हाई कोर्ट हो गया। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद का निर्णय उच्चतम न्यायालय द्वारा करने का प्रावधान संविधान में मीन्स अंकित है? तो अनुच्छेद इकहत्तर जो है ये बताता है कि राष्ट्रपति चुनाव में कोई प्रॉब्लम आएगा राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के चुनाव में, तो इसका जो फाइल होगा वो उच्चतम न्यायालय में लड़ा जाएगा। ओके, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार हेतु कितना समय दिया जाता है? उसका समय होता है दो सप्ताह का, मीन्स चौदह दिन का, ऑप्शन नंबर बी। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? मीन्स राष्ट्रपति का पद कितने वर्षों का होता है? तो पाँच वर्ष का, पाँच वर्ष का, ऑप्शन नंबर बी। और क्या कमेंट बॉक्स में बता सकते हो चीन का कितना होता है और अमेरिका का कितना होता है? ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, क्योंकि काफ़ी न्यूज़ में रहता है और आपको पता भी होना चाहिए।
छब्बीसवां प्रश्न है, किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण करने की स्थिति से पाँच वर्ष की अवधि तक अपने पद पर बना रहता है? ये बना रहेगा अनुच्छेद छप्पन के अंतर्गत, अनुच्छेद छप्पन, ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचन मंडल में कौन कौन सा भाग लेता है ये पूछा जा रहा है। तो संसद के दोनों सदन और विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, संसद के दोनों सदन तथा विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। यहाँ पे जिस स्टेट में विधानसभा होगा तो वो पार्टिसिपेट करेगा। जैसे कि दो यूनियन टेरिटरी है दिल्ली और पुदुचेरी, तो उसका भी जो विधानसभा का मेंबर होगा, मीन्स ये दोनों यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, फिर भी इसका विधानसभा का जो मेंबर होगा वो इसमें पार्टिसिपेट करेगा। तो कभी कभी ऑप्शन में दे देता है कि राष्ट्रपति चुनाव में इसमें से किस केंद्र शासित प्रदेश के मेंबर या मेंबर तो नहीं, विधानसभा का मेंबर पार्टिसिपेट करता है, तो वो आपको दिल्ली या पुदुचेरी पे टिक करना होता है। तो इस प्रश्न पे ध्यान से थोड़ा टिक करना। भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें एक कथन क्या होगा आपका गलत होगा और फिर सारे कथन सही दिए गए हैं। कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पे सारे कथन गलत ही दिए गए हैं, ठीक है ना। उपयुक्त में से कोई नहीं है, जिसको पढ़ना भी मीन्स गलत ही है, ठीक है ना। इसको छोड़ देते हैं क्योंकि ऑप्शन नंबर यहाँ पे ई है, इनमें से कोई नहीं, सारे कथन गलत है राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से कैसे हटाया जाएगा? तो लोकसभा के द्वारा, लोकसभा के द्वारा राष्ट्र सॉरी लोकसभा गलत दिया गया इसका आंसर, संसद के द्वारा हटाया जा सकता है, ठीक है ना। संसद के अंतर्गत सब आ गया, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों आता है। तो लोकसभा और राज्यसभा दोनों मिलकर राष्ट्रपति को हटा सकता है, तो संसद के द्वारा। इस प्रश्न को फिर से रिपीट कर लो, बुक में आंसर गलत है। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से कौन हटाएगा? संसद हटाएगा, ऑप्शन नंबर डी। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने की प्रक्रिया क्या है? तो यह संसद द्वारा महाभियोग लाएगा, महाभियोग लाएगा, ऑप्शन नंबर डी, संसद द्वारा महाभियोग लाएगा, इम्पीचमेंट कहा जाता है इसको। ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका सही है। संविधान का उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के विरुद्ध अभियोग कार्यवाही अभियोग कार्यवाही किसमें शुरू की जा सकती है? किसमें ये शुरू किया जाएगा? तो ये संसद के किसी भी सदन में, चाहे वो लोकसभा हो राज्यसभा हो, कहीं भी ये महाभियोग शुरू किया जा सकता है। राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है, राष्ट्रपति को हटाया जाएगा महाभियोग के द्वारा। एक ही प्रोसेस है, महाभियोग के द्वारा राष्ट्रपति को हटाया जाएगा। अब फिर एक रीजन तो हो ही सकता है कि राष्ट्रपति अगर मर गया तो, तो ये तो रीजन है ही, पर अगर आपको हटाना है तो महाभियोग लगाना पड़ेगा और फिर उसमें प्रूफ करना पड़ता है कि जो राष्ट्रपति है वो गिल्टी है, ठीक है ना। तैंतीसवां प्रश्न है, राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जा सकता है? राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर? तो वो संविधान का अतिक्रमण कर रहे हैं, क्योंकि आरोप क्यों लगेगा? जैसे मान लो आपको मैंने कहा मोबाइल यूज रखने के लिए कुछ देर के लिए, आप मोबाइल में यूज करना शुरू कर दिए हो, तो आपसे मोबाइल क्यों क्या कह के छीन लेंगे कि आपने मोबाइल का गलत यूज़ किया है। तो उसी प्रकार राष्ट्रपति होता ही है संविधान का देखरेख करने के लिए, तो उस पर क्यों महाभियोग लगाएगा? क्योंकि वो संविधान का अतिक्रमण कर रहा है, शोषण कर रहा है, इसलिए उस पर महाभियोग लगाया जाएगा। तो आसान सा है, पर लॉजिकली अगर सोचोगे तब टिक कर पाओगे।
राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? मीन्स राष्ट्रपति पर हम जो महाभियोग लगाते हैं वो किस देश से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है, अमेरिका से लिया गया है। ऑप्शन नंबर ए सही है। भारतीय राष्ट्रपति को किस परिस्थिति में अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ता है? अपने पद से त्यागपत्र देना होगा महाभियोग लगाने पर। याद रखना, महाभियोग लगा लिया और ऐसा नहीं कि वो मीन्स गिल्टी पाया गया तभी उसको हटाया जाएगा, ठीक ना, इसको थोड़ा ध्यान में रखना। कार्यकाल पूरा होने पर कार्यकाल पूरा होने पर पहले भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से कौन हटा सकता है? तो उस मीन्स जैसे मान लो कार्य करना शुरू किया राष्ट्रपति, फिर उसके बीच में मीन्स समय टेन्योर कंप्लीट होने से पहले उसको कौन हटाएगा? तो वही संसद महाभियोग लगाएगा तभी वो हटेगा, नहीं तो नहीं हटेगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही है यहाँ पे। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप एक संकल्प के रूप में संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है, बिल्कुल सही है। यह कम से कम कितने दिन की लिखित सूचना के बाद प्रस्तुत किया जाएगा? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये होता है चौदह दिन, चौदह दिन के लिए। ऑप्शन नंबर बी। संविधान में कुछ कुछ दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे देखो राष्ट्रपति चुनाव कितना दिन प्रचार कर सकता है, तो दो सप्ताह मीन चौदह दिन। ये अध्यादेश जारी करने से पहले या महाभियोग जारी करने से पहले वो भी चौदह दिन। कोई भी बिल को कितना दिन तक रोक सकता है, तो वो भी चौदह दिन। तो दिन काफ़ी सोच समझ के याद करने में आसान होता है, तो चौदह दिन याद रखो। संसद में राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रस्ताव पास करने के लिए कितने सदस्यों का समर्थन चाहिए? ये टू बाई थर्ड का, टू बाई थर्ड कुल सदस्य का दो तिहाई जो होगा वो उसमें शामिल होना चाहिए, तब महाभियोग लगेगा। ऐसा नहीं कि कम मेंबर दस मेंबर को बुला लिया और महाभियोग लगा लिया, ऐसा नहीं होगा, कम से कम टू बाई थर्ड मेंबर चाहिए। भारत के राष्ट्रपति की कार्य अवधि की समाप्ति के पूर्व भी पद से हटाया जा सकता है महाभियोग द्वारा, महाभियोग द्वारा। ऑप्शन नंबर सी। महाभियोग कौन लगाएगा? तो संसद लगाएगा, थोड़ा इसको याद रखना। किसी व्यक्ति के राष्ट्रपति के रूप में चुनाव को अवैध घोषित किए जाने की स्थिति में उसके द्वारा अपना चुनाव अवैध घोषित किए जाने के पूर्व के कृत्यों की क्या संवैधानिकता होगी, उसे उसके लिए क्या करना होगा? यह कृति विधिमान्य होंगे, मीन्स वो संवैधानिक तौर पे वो क्या होगा, मीन्स वैद्यमान होना चाहिए। ऐसा नहीं कि भारत का नागरिक ही ना हो, मीन्स जो उसका मीन्स वो है ना कि मीन्स रिक्वायरमेंट वो होना चाहिए। आगे इकतालीसवां प्रश्न है आपका कि भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है, परंतु महाभियोग की प्रक्रिया को दोषपूर्ण कहकर आलोचना की जाती है, प्रक्रिया में कौन सा दोष नहीं है? मीन्स महाभियोग के थ्रू जो राष्ट्रपति को हटाया जाता है तो ये हमारे जनता के अकॉर्डिंग या संसद के अकॉर्डिंग कहा जाता है कि ये राष्ट्रपति के लिए गलत है, मीन्स जानबूझ के उसको हटा दिया जाता है। तो यही पूछ रहा है कि इसमें से कौन सा दोष गलत है। तीन दोष सही है, एक दोष इसमें से गलत है। तो दोष जो गलत है वो लिखा है कि राष्ट्रपति राज्यसभा के रिक्त स्थानों पर अपने समर्थकों को मनोनीत करके दो तिहाई बहुमत से उसके विरुद्ध महाभियोग पारित करने को असंभव बना सकता है। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि एक तरफ दो तिहाई मेंबर है और जो राष्ट्रपति है अपने तरफ से चुनेगा तो दो चुनेगा एंग्लो इंडियन से और बारह चुनेगा इधर से, टोटल वो चौदह मेंबर ही चुन सकता है। तो चौदह मेंबर टोटल दो बाई थर्ड में कुछ नहीं कर पाएगा, तो ये तो आपका पूरा पूरी गलत है। जबकि सही क्या सब है, तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य विधानसभा के सदस्य भाग लेते हैं, किंतु महाभियोग प्रक्रिया में उन्हें किसी भी प्रकार का अवसर नहीं दिया जाता। ये बिल्कुल सही है। एटलीस्ट देखो ये होना चाहिए ना कि जैसे आप क्लास का मॉनिटर चुनते हो तो सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, उसको वोट देते हैं, ठीक ना। और जब मॉनिटर को हटाने की बात आई तो सर आए और बोले कि नहीं अब ये मॉनिटर नहीं रहेगा, तो फिर लेकिन नियम क्या रहना चाहिए कि जो मॉनिटर बनाया है उसको हटाने का प्रोसेस रहना चाहिए, पर इसमें ऐसा नहीं है। विधानसभा का मेंबर इसमें वोटिंग करता है और जब हटाने की बारी आती है तो संसद इसको हटा देता है, तो ये थोड़ा गलत है। ओके, आगे दिया गया महाभियोग में व्यवस्था है कि संसद का एक सदन आरोप लगाएगा और दूसरा सदन आरोपों की जांच करेगा। इसमें यह स्पष्ट नहीं है कि संसद स्वयं जांच करेगा या किसी अन्य से जांच करवाएगा। ओके, राष्ट्रपति को लोकसभा भंग करने का अधिकार है। यदि उस पर आरोप लगाया जाए और वह लोकसभा को भंग कर दे तो जनता न कि संसद अभियोग लगाने वाली होगी। ये भी काफ़ी अच्छा पॉइंट है, आपको समझना होगा कि संसद को भंग करने का अधिकार किसके पास है, राष्ट्रपति के पास है। अब जब राष्ट्रपति पे कोई महाभियोग लगाएगा, उसका पोस्ट खतरे में आएगा, तो वो क्या करेगा, लोकसभा को ही भंग कर देगा, तो फिर महाभियोग क्या होगा, अटक जाएगा। चलो आगे प्रश्न पे आते हैं। आंसर आपका यहाँ पे सी था। बयालीसवां प्रश्न है, संविधान को निम्नलिखित में से कौन पद और गोपनीयता की शपथ दिलाती है? मीन्स भारत के राष्ट्रपति को कौन शपथ दिलाता है? तो ये होता है भारत का मुख्य न्यायाधीश। भारत का मुख्य न्यायाधीश। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है। तैंतालीस प्रश्न है, राष्ट्रीय संविध सॉरी राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण करता है? किस अनुच्छेद के तहत मुख्य न्यायाधीश ही उसको शपथ दिलवाएगा? तो ये होता है अनुच्छेद साठ के अंतर्गत। अनुच्छेद साठ में ऐसा लिखा गया है कि भारत के राष्ट्रपति को उसके पद और गोपनीयता की शपथ मुख्य न्यायाधीश ही दिलवाएगा। ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद साठ। आगे प्रश्न है, मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति किसके समक्ष शपथ लेता है? मुख्य न्यायाधीश की अगर नहीं रहेगा तब राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलवाएगा? तब दिलवाएगा सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश। सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश। Option number D, mean supreme court का ही दूसरा जो हाईएस्ट जज होगा, न्यायाधीश होगा, वो दिलवाएगा। यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देश से बाहर हो तो उस स्थिति में उसका कार्यभार कौन संभालेगा? तब उसका कार्यभार संभालेगा सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। चीफ जस्टिस जो होता है वो उस टाइम में भार संभालेगा जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देश से बाहर हो। यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहे तो वो अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करेगा? वो अपना त्यागपत्र देगा भारत के उपराष्ट्रपति को। भारत के उपराष्ट्रपति को। फिर यहाँ समझो, शपथ कौन दिला रहा है यहाँ पे? मुख्य न्यायाधीश। त्यागपत्र किसको दे रहा है? उपराष्ट्रपति को। थोड़ा इस सबको क्लियर रखना दिमाग में। राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देगा?
ये सूचना देगा लोकसभा के अध्यक्ष को, लोकसभा के अध्यक्ष को। ऑप्शन नंबर सी सही है। एक ही समय में यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त हो जाए तो राष्ट्रपति के कार्य का निर्वहन कौन करेगा? तो यही मुख्य न्यायाधीश। सेम प्रश्न है, अगर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति बाहर चले जाए या पोस्ट रिक्त हो या फिर कुछ और अन्य कारण हो जो मीन्स वो अपने पद पे ना हो, तो उसको संभालेगा भारत का मुख्य न्यायाधीश। यदि मृत्यु, त्यागपत्र अथवा हटाए जाने की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो कार्यभार कौन संभालेगा? मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन नंबर सी। जब राष्ट्रपति मृत्यु, त्यागपत्र, पदच्युत या अन्य कारणों से कर्तव्य में ना हो सकता है तो उपराष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति का कार्यभार संभालेगा? ये काफी अच्छा प्रश्न है, ये छह माह तक। लेकिन अगर छह माह तक भी राष्ट्रपति नहीं आया तो उसके अंतर रहता है कि चुनाव करवाना जरूरी है, नेसेसरी है। छह महीने से अधिक राष्ट्रपति का पोस्ट जो है खाली नहीं रहेगा। ओके, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति पूर्व में केंद्रीय गृह मंत्री भी थे? पूर्व में केंद्रीय गृह मंत्री थे ज्ञानी jail Singh, Giani jail Singh, option number B. Bharat के राष्ट्रपति निर्वाचित होने के पूर्व निम्न में से कौन सा उपराष्ट्रपति नहीं था? इसमें से कौन सा उपराष्ट्रपति नहीं था? तो ज्ञानी जैल सिंह नहीं था, जबकि डॉक्टर एस राधाकृष्णन, बीबी गिरी और डॉक्टर जाकिर हुसैन ये ऐसे थे कि पहले उपराष्ट्रपति थे और फिर बाद में क्या बन गए, राष्ट्रपति भी बने। भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? बीबी गिरी। देखो यहाँ पे आपको हालांकि टेलीग्राम ग्रुप जो है उस पर आप लोग ज्वाइन कर ही लेना, अगर नहीं किया मैं लिंक भी प्रोवाइड करवाता हूँ वीडियो का, और मैं वहाँ पे जो राष्ट्रपति का लिस्ट है वो हालांकि भेज दूंगा ताकि आप लोग याद कर पाओ, और नहीं तो गूगल पे आप लोग भी सर्च कर लेना और उसको याद कर लेना। राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री का जो लिस्ट होता है ना वो आपके लिए जरूरी होता है, याद कर लेना, नहीं तो प्रश्न कुछ अजीब टाइप का पूछ लेगा। जैसे मान लो दे देखिए बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उस टाइम में प्रधानमंत्री कौन था या राष्ट्रपति कौन था, तो आपको अगर एक लाइन से याद रहेगा ना ईस्वी के साथ, तब आप आसानी से इस टाइप के प्रश्न को टिक कर पाओगे। आगे प्रश्न चौवनवा, सबसे लंबे समय तक भारत का राष्ट्रपति कौन रहा? तो जो दो वर्षों तक लगातार रहे वही means doctor Rajendra Prasad, doctor Rajendra Prasad, option number A यहाँ आपका सही है। भारत का राष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार कौन था? गैर कांग्रेसी उम्मीदवार B V Giri, B V Giri, option number A. कई बार पूछा गया प्रश्न है ये, गैर कांग्रेसी उम्मीदवार पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो बीबी गिरी। भारतीय राष्ट्रपति के सर्वसम्मति से चुने जाने वाले अभी तक एकमात्र उदाहरण कौन सा है? यह है नीलम संजीव रेड्डी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये नीलम संजीव रेड्डी। भारतीय राष्ट्रपति के सर्वसम्मति से चुने जाने वाले अभी तक एकमात्र उदाहरण, मीन्स अपोजिशन में कोई नहीं था, निर्विरोध जीते थे ये, तो Neelam Sanjiva Reddy, Neelam Sanjiva Reddy, option number D. निम्नलिखित में से कौन, हालांकि रामनाथ कोविंद भी निर्विरोध ही जीता है, पर आपको बुक में मीन्स एग्जाम में ये पूछा जाएगा नीलम संजीव रेड्डी, तो आपको उस पर टिक करना है।
निम्नलिखित में से कौन कभी भारत का राष्ट्रपति नहीं रहा? इसमें से कौन कभी भारत का राष्ट्रपति नहीं रहा? तो सी राजगोपालाचार्य, सी राजगोपालाचार्य, सी आर जिसको कहते हैं गोपालाचार्य, वो कभी भी भारत के राष्ट्रपति नहीं रहे। तो अगर आपको पूरा नाम याद रहेगा ना तभी आप ये सब टिक कर पाओगे, तो इसलिए नाम आपको पूरा याद करना काफ़ी ज़रूरी है। और साथ ही इससे क्या हो जाएगा कि अगर मान लो प्रश्न ये आ जाए कि वर्तमान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है वो कैमे नंबर के राष्ट्रपति हैं, नंबर या पर्सन के रूप में कैमे हैं, तो वो सब अगर आपको लिस्ट पूरा याद है ना तब आप आसानी से इसको टिक कर पाओगे, नहीं तो याद करोगे भूल जाओगे। अंठावन नंबर प्रश्न पे आ गए हम। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इस सेशन को यहाँ हम एंड करते हैं क्योंकि सेशन अब तेईस मिनट का हो भी गया और शायद अगला वीडियो इससे भी काफ़ी लंबा होगा क्योंकि टोटल इसमें एक सौ पचास प्रश्न है, उसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो जरूर लाइक और शेयर करो अपने दोस्तों के साथ ताकि अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच पाए और फायदा भी हो पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।